तो वेलकम डियर स्टूडेंट्स, मैं एजाज फिर से एक बार आपका वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में हमारे सामने यह प्रश्न है, बिहार में, कहाँ? बिहार में वन संपदा। वन का मतलब होता है जंगल, पेड़ पौधे। संपदा का मतलब होता है दौलत, यानी वन भी आपके लिए दौलत का काम करता है, एक अमूल्य है, अमूल्य उपहार है आपके लिए। इसलिए वन संपदा की वर्तमान, वर्तमान मतलब अभी, अभी का स्थिति मतलब हालात का वर्णन कीजिए। सीधे पूछ रहा है कि बिहार में जो वन संपदा है, जंगल वगैरह है, पेड़ पौधे जो है, उसकी क्या वर्तमान स्थिति है, इसको हमें उत्तर में बताना है। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, बिहार से झारखंड के अलग होने के बाद, देखिए पहले बिहार और झारखंड दोनों मिलाकर के एक ही राज्य था, बाद में झारखंड बिहार से अलग हो गया। तो के बाद बिहार की वन संपदा काफी दयनीय स्थिति में आ गई, काफी खराब स्थिति में आ गई। इसका मतलब ये हुआ कि बिहार से जब झारखंड अलग हुआ तो ज्यादातर वन संपदा झारखंड में चला गया और बिहार में वन संपदा काफी कम बच कर के रह गया, जिससे बिहार के जो वन संपदा की स्थिति काफी दयनीय हो गई, काफी खराब हो गई। आगे हमें यहाँ पे कह रहा है कि बिहार में केवल सड़सठ सौ चौंसठ दशमलव एक चार हेक्टेयर, इतना हेक्टेयर बोलिए या बिहार का जो पूरा भूमि है उसका सात दशमलव एक चार प्रतिशत भाग पर अब वन संपदा बच गया है। यहां आपका ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व हो रहा है। कितना पर वन संपदा बचा है? सड़सठ सौ चौंसठ दशमलव एक चार हेक्टेयर पर कहिए या सात दशमलव एक प्रतिशत पर कहिए। आगे इसमें कह रहा है बिहार के लगभग सत्रह जिलों में, कितने? बिहार के लगभग सत्रह जिलों में वन समाप्त हो गई है। बिहार के सत्रह जिले ऐसे हैं जहां वन लगभग समाप्त हो गया, जंगल है ही नहीं वहां पे। कुछ ही राज्यों में वनों की स्थिति, वनों का जो हालात है वो अच्छी है। शेष जिलों में वन के नाम पर झाड़ झुरमुट बच गया है, यानी जो शेष जिला है वहां वन के नाम पर झाड़ झुरमुट बचा है। इसका मतलब ये हुआ कि वहां पे वन, वन के नाम पर बहुत ही कम वन है, जितना चाहिए उतना से बहुत ही कम है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।